हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में। और आज हम शुरू कर रहे थे एक और बेहतरीन कॉमिक्स, छोटी सी कॉमिक्स जिसका नाम है Sapnon ka Shaitan. ये इसका पहला पेज आप देख सकते हैं दोस्तों। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। Sapnon ka Shaitan. डॉक्टर प्रणव राय प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक था। डॉक्टर राय अपने रोगियों की बातें बहुत ध्यान से सुनता था, क्योंकि उनका मानना था कि रोगी का इलाज उसकी उन्हीं विचित्र बातों में खोजा जा सकता है जो कि रोगी सोचता है। लेकिन आज जो रोगी उससे मिलने आया था, उसकी बातें सुनकर डॉक्टर राय सवय उलझन में पड़ गए थे। मुझे नींद बहुत आती है डॉक्टर, जब भी मैं सोता हूँ मेरे सपनों में भयानक सूरत वाले शैतान आते हैं और सपने में जो में वे जो कुछ भी करते हैं बिल्कुल वैसा ही वास्तविक जीवन में भी घटित हो जाता है। I don't believe it, भला ऐसा कैसे हो सकता है? पाठकों, सपने कभी सच नहीं होते, यह बात हम सभी जानते हैं। लेकिन अशोक अपने जिन सपनों की बात कर रहा है, क्या वो सचमुच हकीकत बन जाते हैं? अशोक के सपनों में क्या सचमुच शैतान ही आते हैं या अशोक झूठ बोल रहा है? यह जानना चाहते हैं तो इस चित्रकथा को तुरंत पढ़ डालिए। अशोक के भयानक सपनों की शुरुआत केवल दो सप्ताह पहले हुई थी, जब दफ्तर में उसके बॉस ने उसकी एक गलती पर आग बबूला होकर फाइल उसके मुंह पर फेंक मारी थी। दफा हो जाओ यहाँ से। ठाक। अशोक अपने इस अपमान पर बुरी तरह तिलमिला गया था। बॉस ने अपने अपनी सेक्रेटरी के सामने मेरा अपमान किया है, मैं उसे कभी क्षमा नहीं करूंगा, उससे बदला लूंगा। कहावत है, हर इंसान के भीतर एक बुरा आदमी भी बसा रहता है। उस रात जब अशोक सोया तो उसने सपने में अपने भीतर छुपे शैतान को देखा। अशोक का वह भयानक प्रतिरूप काफी क्रूर था, क्रुद्ध था। तुम्हारे बॉस ने तुम्हारा अपमान किया है, उसे सजा मिलनी ही चाहिए। मैं उसे बदला लेने जा रहा हूँ। बॉस उस समय बॉस उस समय क्लब से लौट रहा था और काफी नशे में था। आज कुछ ज्यादा ही चढ़ गई है, रास्ता भी साफ दिखाई नहीं देता। अचानक ही सड़क पर खड़ी उस भयानक आकृति को देख उसके गले से चीख निकल चीख उबल पड़ी। आई, यह क्या है? नशे और घबराहट में स्टीयरिंग उसके हाथों से छूट गया और कार बेकाबू होकर एक खंभे से जा टकराई। धड़ाक! आ! अपने बिस्तर पे सोया अशोक अचानक चौंक कर उठ बैठा। उफ, कितना भयानक सपना था। अब तो सारी रात नींद भी नहीं आएगी। किसी तरह रात गुजार कर जब वो अगली अगली सुबह ऑफिस पहुंचा तो हैरान रह गया। क्या बात है, आज ऑफिस बंद है क्या? और यह भीड़ क्यों?
क्यों जमा है? कल रात बॉस का देहांत हो गया है अशोक। उनकी कार एक बिजली के खंभे से टकराकर उलट गई है। चोट ज़्यादा आने के कारण उन्होंने दुर्घटनास्थल पर ही दम तोड़ दिया। ओ माय गॉड, भला मेरा सपना सच कैसे हो सकता है? यह घटना डॉक्टर राय को सुनने के बाद अशोक ने उनके चेहरे पर दृष्टि जमा दी थी। अब आप ही बताइए डॉक्टर साहब, क्या बॉस की मौत का जिम्मेदार मैं हूँ? नहीं, यह केवल संयोग है कि तुम्हारे बॉस के एक्सीडेंट की घटना तुम्हारे सपनों से मेल खाती है। और उस शैतान के बारे में आप क्या कहेंगे जो रोज मेरे सपने में आता है? तुम मुझे यहीं पर सोकर दिखाओ, मैं अपने उपकरणों द्वारा तुम्हारी मनोस्थिति का अध्ययन करना चाहता हूँ। अशोक की अशोक को लिटाकर डॉक्टर राय ने अपनी सेक्रेटरी सोफिया को भी वहाँ बुला लिया था। अशोक पर होने वाली प्रतिक्रियाओं को नोट करती रहो सोफिया। Yes doctor. इसी बीच अशोक गहरी नींद सो चुका था और उसकी कल्पना में उसका भयानक रूप वाला रूप, भयानक रूप यहाँ पे दबा हुआ है, हो रहा था, प्रकट हो रहा था। हा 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 हा। डॉक्टर राय की निगाह में कंप्यूटर स्क्रीन पर जमी हुई थी कि अचानक किसी की भयंकर हँसी सुनकर वह उछल पड़ा। कौन है? हा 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 हा। डॉक्टर को अपनी आँखों पर विश्वास नहीं आ रहा था। आई ओ नो। सोफिया डर कर इतनी ज़ोर से चिल्लाई थी कि अशोक की नींद टूट गई थी। उफ। उसे जागते ही वह शैतान भी गायब हो गया था और डॉक्टर वह आया था, लेकिन इस औरत ने उसे भगा दिया। सोफिया बुरी तरह भयभीत थी। यह यह आदमी भूत है डॉक्टर, इसे यहाँ से भगा दीजिए। डॉक्टर राय इतनी आसानी से सब कुछ मानने के लिए तैयार नहीं था। रिलैक्स सोफिया, हमने जो कुछ देखा वो हकीकत नहीं, हमारी नज़रों का धोखा था। नहीं डॉक्टर, हम दोनों को यह हम दोनों को एक साथ धोखा नहीं हो सकता। उनकी बात सुनकर अशोक मुस्कुरा उठा। बहस करने के बजाय आप एक बार फिर तजुर्बा देख लीजिए डॉक्टर, मैं फिर से सो जाता हूँ। ठीक है, लेट जाओ। अशोक लेटते ही पुनः सो गया। मुझे डर लग रहा है doctor. Don't be silly Sophia, यहाँ कुछ नहीं होने वाला। तभी वे दोनों उछल पड़े। डॉक्टर, ओह। अशोक का भयानक प्रतिरूप प्रकट हो चुका था और डॉक्टर राय पर झपट रहा था। हा हा हा। उफ, ओह।
सोफिया सोफिया में ना जाने कैसे साहस जाग उठा था। उसने पानी से भरा हुआ जग उठाकर अशोक पर पलट दिया। छपाक, ओह, वह शैतान डॉक्टर को मार डाले, मुझे इस आदमी को जगाना होगा। अशोक के जागते ही वह भयानक आकृति गायब हो गई थी। यह क्या बदतमीजी है, मुझे गीला क्यों कर दिया? दूर रहो मुझसे, तुम इंसान नहीं शैतान हो। तभी तो मैं यहाँ इलाज कराने आया हूँ मैडम। यहाँ इंसानों का इलाज होता है, शैतानों का नहीं। निकल जाओ यहाँ से, गेट आउट। क्लिनिक से जाते हुए अशोक बहुत क्रोध में था। डॉक्टर की सेक्रेटरी ने मेरा अपमान किया है, मैं उसे छोड़ूँगा नहीं। डॉक्टर राय डॉक्टर राय को अब भी यकीन नहीं था, नहीं आ रहा था कि जो कुछ उन्होंने देखा वह सच था। इंसान सपने में जो देख, देखे वही वास्तविक रूप में साकार हो जाए, इस पर मेरा वैज्ञानिक दिमाग विश्वास नहीं कर सकता और आँखें हकीकत झुकला नहीं सकती। कुछ बातें इंसानों की समझ से बाहर हो हो तो होता है डॉक्टर, आप इस, आप उस शैतान को दोबारा क्लिनिक में मत घुसने दीजिएगा। उस रात जब अशोक सोया तो सपने में उसका बुरा रूप सामने आ गया। हा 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 हा, तुम तुम मेरा इंतजार कर रहे हो। वह वह समय को निर्माण, समय को निर्णय लेता लेता जा रहा था। आज डॉक्टर की सेक्रेटरी से बदला लेना है, उसने तुम्हारा बहुत अपमान किया था। हा हा हा। सोफिया सोफिया अपने बेडरूम में सो रही थी कि अचानक उसकी नींद खुल गई। छनाक, ओह, यह तो शीशा टूटने की आवाज़ है। खिड़की पर खिड़की पर उभरी छाया को पहचान कर सोफिया चीख उठी, आई, यह तो वही शैतान है। डॉक्टर राय को फ़ोन करती हूँ, वही मुझे बचा सकते हैं। संपर्क स्थापित होते ही सोफिया पागलों की भांति चीख पड़ी, आई, वही शैतान आ गया है डॉक्टर, मुझे बचाओ बचाओ, सोफिया सोफिया। सोफिया की बात सुनकर डॉक्टर राय बुरी तरह घबरा गए थे। उनके मस्तिष्क में एक ही विचार उभरा, सोफिया को बचाने के लिए अशोक को जगाना जरूरी है। उधर शैतान ने सोफिया की ओर अपने खूनी पंजे बढ़ाए। हा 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 हा, आई। उधर अशोक के निकट रखे फोन की घंटी चिंघाड़ उठी, ट्रिन ट्रिन, ओह। अशोक के जागते ही सोफिया के निकट से शैतान अचानक गायब हो गया था। शू, उफ, चला गया। अशोक पूरी तरह झल्ला उठा था उठा था। डॉक्टर राय, यह कोई समय है फोन करने का? बको मत, तुम इस समय सोफिया के घर क्या लेने गए गए थे? ओह, तो तुम्हें पता चल गया था कि मैं सोफिया को मारने वाला हूँ और इसीलिए तुमने मुझे जगाया है? हाँ अशोक, मैं तुम्हारे सपने की हकीकत को समझ गया हूँ और तुम्हारा इलाज भी ढूंढ लिया है। तुम तुरंत मेरे क्लिनिक में चले आओ। कुछ देर बाद अशोक डॉक्टर राय के क्लिनिक में लेटा हुआ था। सो जाओ अशोक, आज मैं तुम्हारे सपनों के शैतान का इलाज करूंगा। Okay doctor.
अशोक के सोते ही उसके सपने ने वास्तविक रूप धारण कर लिया। डॉक्टर राय ने तुरंत जेब से रिवॉल्वर निकाला और शैतान को गोली का निशाना बनाते चला गया। ढाई ढाई ढाई। तुरंत ही शैतान गायब हो गया और डॉक्टर राय की निगाहें अशोक की ओर उठी। वही हुआ जो मैंने सोचा था। बेचारे अशोक को बेवजह अपनी जान गंवानी पड़ी। सोफिया भी वहाँ आ पहुँची। यानी आप जानते थे कि उसके बुरे रूप पर गोली चलाने से अशोक मारा जाएगा? हाँ सोफिया, लेकिन इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं था। अशोक का बुरा रूप उसके काबू से बाहर हो चुका था और अन्य इंसानों के लिए खतरा बन चुका था। इसे मारकर मैंने मानवता का भला किया है। लेकिन आपकी बात पर कौन विश्वास करेगा? पुलिस आपको हत्या के आरोप में पकड़ लेगी। कोई विश्वास करे या ना करे, लेकिन हम तो यह जान ही चुके हैं कि ऐसा ऐसा भी हो सकता है। चलिए दोस्तों, ये कॉमिक्स यहाँ समाप्त होती है। मिलते हैं फिर ऐसे किसी अच्छे से छोटे से कॉमिक्स के छोटे से भाग में। तब तक के लिए आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं ऐसे ही छोटे से कॉमिक्स के छोटे से भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद पिता दोस्तों।